तो पूरे देश में कोलकाता रेप हत्या के मामले को लेकर जो गुस्सा है वो प्रतिदिन हम बढ़ता हुआ देख रहे हैं। पीएम मोदी ने भी महिला सुरक्षा को लेकर स्वतंत्रता दिवस के अपने भाषण में चिंता जताई थी। निर्भया कांड के बाद खासतौर से आप देखें तो कानूनों में कई बदलाव हुए हैं, कड़ी सजा के प्रावधान हुए हैं, लेकिन तब से अब तक में हालात कितने बदले हैं विस्तार से बता रहे हैं हमारे सहयोगी अनंत भट्ट।
अनंत भट्ट और आज हम बात करने वाले हैं उस मामले की जिसने पूरे देश को हिला कर रख दिया है। मैं बात कर रहा हूं कोलकाता में एक डॉक्टर के साथ जो बर्बरता हुई है। लोग विरोध जता रहे हैं, सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं, अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से महिला सुरक्षा को लेकर अपनी चिंताएं जाहिर की हैं। इस जघन्य वारदात ने एक बार फिर से निर्भया कांड की खौफनाक यादों को ताज़ा कर दिया है। तो आज हम इसी बात की पड़ताल करने जा रहे हैं कि निर्भया केस के बाद हालात कितने बदले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं प्रधानमंत्री ने कहा क्या है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अहम बातें कही हैं उसकी एक उसका सार मैं आपको यहां पर बताने जा रहा हूं। तो उनके जो अहम बिंदु हैं उनकी बात के महिला सुरक्षा को लेकर वो इस प्रकार हैं। उन्होंने कहा है कि हमारी माताओं, बहनों और बेटियों पर अत्याचार हो रहे हैं, हमें इस बारे में गंभीरता से सोचना होगा। महिलाओं पर अत्याचार को लेकर देश में आक्रोश है। देश, समाज और राज्य सरकारों को इसे गंभीरता से लेना होगा। महिलाओं के खिलाफ अपराधों की जल्द से जल्द जांच हो, राक्षसी कृत्य करने वालों को जल्द से जल्द सजा हो। ये समाज में विश्वास पैदा करने के लिए जरूरी है। जब निर्भया कांड हुआ था पूरा देश गुस्से से उबल पड़ा था। लोग सड़कों पर आ गए थे, आवाजें उठ रही थी, सड़क से संसद तक ये आवाजें सुनी गई। लेकिन हालात कितने बदले आंकड़ों के जरिए अब मैं आपको इसे समझाता हूं। तो 2012 की अगर मैं बात करूं तो 2012 में रेप के करीब 25,000 मामले दर्ज हुए थे। अगर इसको मैं थोड़ा सा और विस्तार से आपको बताऊं और गहराई से बताऊं तो इन आंकड़ों के आधार पर 2012 में हर मिनट में रेप के अड़सठ मामले दर्ज हुए। 2012 से 2020 तक रेप के मामले 30,000 से ऊपर रहे। 2016 में सबसे ज्यादा करीब उनतालीस हजार केस रेप के रजिस्टर हुए, केस दर्ज किए गए। केवल 2020 में कोरोना काल में रेप के मामलों में आ, कमी देखी गई, ये आंकड़ा 30,000 से नीचे रहा। आपको बता दें कि 2020 में 28,000 से ज्यादा रेप केस हुए। रेप केस का लेटेस्ट जो आंकड़ा है वो 2022 का है। 2022 में 31,000 से ज्यादा रेप केस दर्ज किए गए। तो ये आंकड़े हमें आईना दिखा रहे हैं, हमें ये बता रहे हैं कि हालात नहीं बदले हैं। लेकिन इसी से जुड़ा सवाल एक है, रेप केस दर्ज हुए, सवाल यह है कि कितने मामलों में सजा हुई, यानी कि सजा की दर ऐसे मामलों में कितनी रही। तो इससे जुड़े आंकड़े भी अब मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं।
2012 में रेप के मामलों में सजा की दर चौबीस दशमलव दो फीसदी रही। 2012 से 16 के बीच सजा की दर 24 से करीब 30 फीसदी के बीच ये रही। अगर हम बात करें 2017 की तो यहां पर सजा की दर सबसे ज्यादा थी इन सालों के दौरान और वो थी बत्तीस दशमलव दो फीसदी। 2018 में अगर हम बात करें तो इसमें गिरावट देखी गई। 2018 में सजा की दर सत्ताईस दशमलव दो फीसदी रही और 2018 से 2022 तक सजा की दर 27 से 28 प्रतिशत रही है। तो ये तमाम आंकड़े हमें आईना दिखा रहे हैं, ये बता रहे हैं कि ना तो रेप के मामलों में कमी आई है और चिंता की बात ये और ज्यादा है कि जो सजा की दर है ऐसे मामलों में वो काफी कम है।